जिन ग्रंथों में सैद्धांतिक बातों का निरूपण है, उनका अध्ययन अध्यापन की आवश्यकता होती है, क्योंकि बहुत सी ऐसी बातें हैं जिन्हें हम नहीं जानते हैं, और जानते भी हैं तो जानने का स्तर बहुत कम है, उतनी गहराई से नहीं जानते हैं। और जब इस प्रकार की बातें पढ़ी जाती हैं, सुनी जाती हैं, तो ज्ञान का विस्तार होता है, समझ गहरी होती है और ये विश्वास जगता है कि हम सही पथ पे हैं। अपने सिद्धांत के विषय में जानते जानते हम अन्यों के सिद्धांत को भी जानते हैं, दूसरे क्या मानते हैं। हम में से कई ऐसे लोग हैं जो प्रारंभ में जब आश्रम आए होंगे तो कई हम में से तो ऐसे हैं जो कबीर पंथ के घर जन्मे, सुने, संतों को देखे परखे, बस आ गए। अब अन्यों के बारे में वो जानकारी तो है नहीं है कि और लोग क्या मानते हैं। लेकिन जब हम बीजक पढ़ते हैं, पंचग्रंथी पढ़ते हैं, कबीर परिचय पढ़ते हैं या इसी प्रकार के अन्य शास्त्रों को, और गुरुदेव जी की तो खास बात यह है कि उन्होंने अन्य मत पंथों के विषय में बहुत लिखा है, तो उनके माध्यम से हमें जानकारी होती जाती है। और जब लोगों की मान्यताओं के विषय में जानने लगते हैं तो फिर सिद्धांत के प्रति हमारे मन में और निष्ठा बढ़ती चली जाती है। वह न हो तो फिर कभी भी हमें विचलन की स्थिति आ सकती है। इसलिए इन सब चीज़ों को जानना है। लेकिन साधक का जो उद्देश्य है <clears throat> वह क्या है, ये सारी बातें जान करके हम समस्त भटकाओं से अलग होकर के अपने आप में आए, लौटे। क्योंकि जो कुछ भी हम इन सब ग्रंथों को पढ़ के जानते हैं उसका यदि हम सार कहें तो क्या है, सब क्या कहना चाहते हैं?
अलग हो पर से और अपने में लौटो। और बड़ा जिसको हम पाँच सेकंड में कह सकते हैं, पाँच सेकंड में ही इसको हम कह सकते हैं। क्या है वह? पर से खस निज में बस, इतना बस। पर से खस, खसक जाओ और निज में बस। हम क्या पढ़ रहे हैं अभी तक के? जो भी अपने से अलग है उसे आप छोड़ दो, निज में बस जाओ। इस सारी जानकारी का मतलब है अपने आप में लौटो, शांत हो, आपका स्वरूप सत्य है, उसमें स्थित हो। ये सूत्र है। लेकिन इस सूत्र को जानने के बाद बहुत बड़ा काम रहता है। लक्ष्य को निर्धारित करना, लक्ष्य को निर्धारित करना और उस लक्ष्य को पाने के लिए योजना बनाना और उस योजना में रोज मेहनत करना, तीन ही बातें हैं। अब लक्ष्य को निर्धारित भी करना नहीं है, केवल पहचानना है। कई बार कहा, गुरुदेव जी कहा करते थे कि लक्ष्य को कोई निर्धारित नहीं करना है। देखिए, जो भौतिक उपलब्धि करना चाहते हैं उनकी बात अलग है। कोई चाहेगा कि मैं एक बड़ा मकान बनाऊं, बड़ी गाड़ी खरीदूं, मैं शादी करूं, मैं विदेश घूमने जाऊं, या फिर राजनीति पार्टी में आकर के इस पद को पाऊं, बहुत सी बातें हैं। लेकिन जब साधना पथ में चलने लगते हैं तो फिर उनका उद्देश्य यह नहीं होता है कि मैं भौतिक उपलब्धि प्राप्त करूं। यदि वो भौतिक उपलब्धि भी कुछ चाहता है तो उसके बाद यह सब करके चाहता क्या है, यह सब होने के बाद मैं शांत रहूं। भौतिक उपलब्धि करके वह उलझन में नहीं उलझना चाहेगा, चाहे जो हो वो विस्तार करे, वस्तुओं का विस्तार करे, व्यक्तियों का विस्तार करे, भक्तों का विस्तार करे, लेकिन यह सब करके उलझन मिले, अशांति मिले, तो फिर गुरुदेव जी कहा करते थे, अंजन कहाँ आंख जही फूटे, बहुत तक कहो कहा लो।
आंख में काजल लगाते हैं। काजल क्यों लगा रहे हैं? आंख की सुंदरता बढ़े, चेहरे की सुंदरता बढ़े, या फिर आंख का आंख में कोई सी प्रकार तकलीफ हो वो खत्म हो। लेकिन जिस काजल के लगाने से सुंदरता न बढ़ के आंख फूट जाए, आंख फूट जाए, ये बात बहुत पहले तीस पैंतीस साल हो गए समझो, श्री अमरीश साहब जी के जन्मभूमि में गया था, शुरुआत की बात थी। ये पंक्ति गुरुदेव जी की थी और मैं कहा उनके सामने, माता जी के सामने, श्री अमरीश साहब जी के माता जी के सामने, उन्होंने कहा साहब ये सच्ची घटना भी है। मुझे आश्चर्य लगा, सच्ची घटना भी है, ये गांव में ऐसी घटना ही घटी है। लेकिन जब ये कहावत बनी होगी तो शायद वहां के बारे में जानते ही नहीं थे। मतलब यह है कि इस सारा जो कुछ हम पसारा करते हैं आत्मलीनता के लिए, सुख और शांति के अनुभव के लिए, तो फिर यदि इसमें ही उलझन होने लग जाए, इसी में अशांति हो, इसकी व्यवस्था में, इसके देख रेख में और जो कुछ है संग्रह में अशांत अशांत, पीड़ा पीड़ा, क्लांत, दुख, क्या अर्थ निकलता है? हमारे सारे कर्मों का परिणाम क्या आना चाहिए? या कहना चाहिए सुबह से शाम तक जो भी हम काम करें इसका परिणाम क्या आना चाहिए शाम तक के? पूरे जीवन में हम जो कुछ करें उसका परिणाम क्या आना चाहिए जीवन में, क्या आना चाहिए? पहले भी कहा था, जब एक दिन वो अवसर आने वाला है जब हमें बिस्तर पर लिटा दिया जाएगा या वो अवस्था ही आएगी और चारों तरफ लोग खड़े रहेंगे और क्या कहते रहेंगे, कुछ देर का मेहमान और है, कुछ देर का मेहमान और है। ये लोग चर्चा कर और हम सुनते रहेंगे। क्या होगा? हम सुनते रहेंगे। उस समय हमारे मन में क्या चलता रहना चाहिए, क्या महसूस हो हमें उस समय? क्या उस समय लगे कि मैंने जीवन जैसा जीना चाहता था वैसा जिया, मैं भीतर से संतुष्ट हूं, मेरे मन में कुछ पाने, देखने, सुनने, कुछ करने का कोई अवशेष तो नहीं है, ऐसी कोई इच्छा तो नहीं है कि ये अधूरा रह गया, ये नहीं कर पाया, या किसी से क्षमा मांग नहीं पाया, किसी को क्षमा नहीं कर पाया।
यदि हम अपने जीवन का समापन अफसोस भरा कर रहे हैं तो जीने का ढंग अच्छा नहीं रहा। वो परिणाम ही बताएगा। जीने का ढंग अच्छा नहीं रहा मतलब निश्चित रूप से जैसा चाहिए वैसा नहीं जी पाए हैं। क्यों अफसोस भरा? मतलब ये सबसे बड़ा अफसोस भरा वाक्य क्या है? मैं यह कर सकता था, है ना, मैं यह कर सकता था, लेकिन जिसको पाने के लिए मैंने अपना समय और अपनी शक्ति दिया है, उससे जो मैंने अर्जित किया है ना, मतलब अपने जीवन को दे करके, मैं दूसरे शब्दों में कहूँ तो समय और शक्ति को और थोड़े में कहना चाहूँ तो क्या कहूँ, अपने जीवन को दे करके बदले में जो कुछ मैंने पाया वह मुझे सुख नहीं दे रहा है, वह मुझे वह उससे मुझे वह नहीं मिल रहा है जो सचमुच मैं चाहता था, जबकि मैं यह कर सकता था। क्या हुआ है वो? मैं यह कर सकता था। कितनी बड़ी बात होगी उस समय। वह दिन तो अभी पता नहीं कब आए, लेकिन यदि हम ये रोज अभ्यास कर लें, रोज बिस्तर पर जाएं और बिस्तर पर जाते वक्त ये महसूस कर सकें, आज मैंने अच्छा जीवन जिया और मैं आज प्रसन्न हूँ। मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, ये प्रसन्नता का अनुभव तब होगा, ये आप जान लीजिए, तब होगा जब आपको यह महसूस हो, मुझे यह महसूस हो क्या कि मैं सचमुच जैसा मैं जीवन जीना चाहता हूँ वैसा जी रहा हूँ और अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रहा हूँ। ये जब आपको ये फीलिंग होगी तभी हम संतुष्ट हो पाएंगे, नहीं तो फिर यदि हम गलत ट्रैक पर चलेंगे संतुष्टि नहीं होगी। ये ध्यान दीजिए। जिस दिन आपको लगा कि आज मैंने अपने लिए कुछ किया, कुछ ऐसे विषय को पढ़ा, कुछ ऐसे विषयों पर सुना, कुछ ऐसा मैंने किया जो सचमुच भीतर से मुझे मेरी मन की शांति को और गहरी करती चली जा रही और मेरा मेरी शांति और गहरी होती चली गई और गहरी होती चली गई और मुझे लगा मैंने सही किया। रोज रोज देखिए <clears throat> वो अचानक नहीं आ जाएगा। कबीर साहब जी ने जो कहा है ना कि आ, कैसे आया है, जब आप मरने लगेंगे, कह रहा है बसंत किसमें आया है कि आ? हाँ कहें कबीर देही खोरी, वो तो ठीक ही है, लेकिन जब आप उस समय ख्याल बोल रहा है, तो उस समय जब आप कुछ कर नहीं पाएंगे, उस समय आप कुछ कर नहीं पाएंगे, अंत में अंत में आप कुछ कर नहीं पाएंगे, क्योंकि करने का काम पहले ही होगा। क्यों? शरीर अशक्त है, इंद्रियां शिथिल है, करने जैसा कहां शक्ति रह गई, करने की शक्ति रह नहीं गई है। लेकिन जब हमारे पास शक्ति होती है, समय होता है, तब उसका उपयोग हम अन्यान्य चीज़ों को पाने में करने लग जाते हैं। इसलिए आवश्यकता क्या है, हम रोज यह काम कर ले जाएं, रोज ऐसा लगे आज मैंने सही किया, किसी से द्वेष, किसी से झगड़ा, किसी से राग, उलझन। समस्या क्या है हम लोग के जीवन में बहुत छोटी छोटी बातों को जिसका कोई मूल्य नहीं रह जाता है। गुरुदेव जी न जाने कितनी बार हम लोगों से कहा करते थे, सबको याद है, मैं केवल याद दिला रहा हूं। कल्पना करो, पांच साल पहले जीवन में जो घटना घटी, जिसको लेकर के हम उद्वेगित थे, आंदोलित थे, परेशान थे, आज उसका क्या महत्व रह गया है? देखो, कोई महत्व है उसका? वो सब जैसे कोई पर्दे के पीछे चले गए हैं। अरे वो बात तो बोलिए, मैं कहता हूं यदि कहीं साल भर पहले कहीं दांत में बहुत तकलीफ थी, बहुत तकलीफ थी, डॉक्टर के पास गए, दवाई करवाए, ये किए वो किए, क्या तकलीफ थी, और आज क्या उस दर्द का महत्व है? कुछ नहीं। उस समय परेशान होते थे। ऐसे ही जिन बातों को लेकर के अभी हम अपनी शांति को खो रहे हैं, अपने को उत्तेजित कर रहे हैं, उद्वेगित कर रहे हैं, उलझन में डाल रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, कुछ दिनों के बाद इसका भी यही हश्र होना है, इसका भी यही परिणाम आना है। जब हम अपने लक्ष्य में समर्पित होंगे, जब अपने जीवन के प्रति समर्पित, जीवन का मतलब है जीवन के कल्याण के लिए समर्पित होंगे, तो फिर ये सारी छोटी छोटी बातें हमें तुच्छ लगेंगी और फिर वो अपने आप हम उठते चले जाएंगे। देखिए, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कोई जीवन में समस्या आए तो आप परेशान नहीं होंगे, वो कहते नहीं है कि सत्य की नाव डगमगाती है, डूबती नहीं है। आंधी आती है तो बड़े बड़े पेड़ पौधे हिलते हैं, झकझोरा जाता है उसको, एकदम परेशान होते हैं, लेकिन जड़ इतनी मजबूत होती है कि वो स्थिर बने रहते हैं, स्थिर बने रहते हैं। और उसी आंधी में जिसकी जड़ मजबूत नहीं है वे पेड़ उखड़ के दूर चले जाते हैं, दूर चले जाते हैं। इसलिए हमारा जो अपने प्रति, अपने आत्मस्थिति के प्रति समर्पण भाव रहेगा, ये जड़ मजबूत रहेगी, आंधी आएगी जाएगी, क्योंकि हमारा लक्ष्य शांति का है। इसके लिए समर्पण बहुत जरूरी है। एक सितार वादक महान पंडित फैयाज खां, उस्ताद थे फैयाज खां, मुंबई से वृंदावन आ रहे थे ट्रेन से। तो एक महात्मा जी थे, वो उनकी जो सीट थी महात्मा जी की अपर बर्थ, और फैयाज खां की जो सीट थी वो लोअर बर्थ। रात में दस बज गए। तो जो महात्मा ने जब ये घटना देखी है, उन्होंने मुरारी बापू को बताई ये बात। मुरारी बापू ने अपनी पुस्तक में लिख दी इस बात को। तो ट्रेन में आ रहे थे, दस बज गए, सितार तो साथ में रखते ही थे। तो क्या हुआ, जहाँ सीट थी उनकी फैयाज खां की, एक गलीचा बिछाए और गलीचा में फिर इत्र छिड़कते हैं, और इत्र छिड़क करके अपने सितार को जैसे उसी प्रकार लिटाए जैसे कोई वैष्णव अपने ठाकुर जी को शयन कराते हैं, बिल्कुल ऐसे व्यवस्थित रूप से उनको रख दिए। और एक कीमती शाल रखे थे ओढ़ने की, उस पर डाल दिए। और फिर क्या करते हैं, फूल लाए थे गुलाब के, उन गुलाब के फूलों को, पंखुड़ियों को तोड़ करके उस पर ऐसे छिड़क दिए और अपना खुद नीचे चटाई बिछा करके जमीन पर लेट गए। महात्मा जी ने कहा, उस्ताद जी ये क्या, ये क्या कर रहे हैं? उन्होंने कहा, यही तो मेरा ईश्वर है, यही तो मेरा परमात्मा है, सुर ही तो मेरा ईश्वर है, और इनको मैं मैं तो इनका दास हूं, मेरे इष्ट है ये, तो इष्ट को तो ऊंचा आसन देना ही चाहिए, मैं इनका दास हूं।
संगीत के प्रति कितना समर्पण, देखिए जरा से, क्या साधना के प्रति हमारा इतना समर्पण है? क्या है इस बात को लेकर के? और इसीलिए हमें जीवन में हम वह नहीं पाते हैं जो हम सचमुच चाहते हैं चाहते हैं। एक महात्मा जी थे, अरब के बाजार से गुजर रहे थे, तो बाजार में क्या मनुष्यों को भी बेचे और खरीदे जा रहे थे। पहले जैसे आज आज जैसे पशुओं को बेचे खरीदे जाते हैं, वैसे वो बाजार था गुलामों को बेचने और खरीदने की। तो देखे आ गए, एक गुलाम के पास पहुंच गए। उन्होंने कहा कि बिक गए? गुलाम से पूछते हैं, बिक गए? हाँ महाराज। कहाँ जाओगे? जहाँ मालिक ले जाएगा। क्या करोगे? जो मालिक कराएंगे। कहाँ रहोगे? जहाँ मालिक रखेंगे। क्या खाओगे? जो मालिक देंगे। ये बात जब महात्मा जी सुने तो आंखें बंद कर लिए, आंसू आने लगे। उफ, एक गुलाम कितना समर्पित है, किसके लिए? जीवन गुजर के लिए। क्या मैं साधना के प्रति समर्पित हूँ? अपने इष्ट के प्रति समर्पित हूँ? थोड़ी सी भी प्रतिकूलता आती है, थोड़ी सी भी प्रतिकूलता आती है और मैं विचलित हो जाता हूँ। मन कहता है सब व्यर्थ है, कुछ नहीं होने वाला है। इनको देखो, मतलब उनकी अपनी कोई इच्छा ही नहीं है, जो हो मालिक करे, बस। क्या करोगे? जो मालिक कहेगा। कहाँ रहोगे? जो जहाँ मालिक रखे। क्या खाओगे? जो मालिक देगा। कहाँ जाओगे? जहाँ ले जाए। कमाल है ना, कितनी बड़ी बात है ये। इस प्रकार जब जीवन में समर्पण आएगा तो छोटी मोटी उलझने अपने आप चली जाएंगी। नहीं, मुझे शांत रहना है, मुझे उद्वेग रहित रहना है, मुझे उलझन रहित रहना है, मुझे नफरत और द्वेष से ऊपर उठना है, बैर भाव से ऊपर उठना है। ये जिस दिन भाव जगेगा, निश्चित रूप से हमारे जीवन में शांति का अनुभव होने लग जाएंगे। Saheb Bandagi.